दोस्तो कोलकाता में दुर्गापूजा की तैयारी पूरी कर ली गई है और कोलकाता में सारे पट खोल दिया गया है इस पर कोलकाता में एक से बढ़कर एक दुर्गापूजा पंडाल बनाए गए हैं पूजा पंडाल को देखने के लिए लोगों में एक अलग ही उत्सा मिल चुका है जिस वज़े से कोलकाता वासी काफी धोन धाम और हर सोल लास के साथ इस वर्ष पूजा का योजन कर रहे हैं हेलो एन वेलकम दोस्तों एक बर फिर से बहुत-बहुत स्वागत है मेरे इस यूटुब चैनल में चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्र पंडाल का वीडियो दिखलाने वाला हूं यह पंडाल पूरे भारत का सबसे उच्चा पंडाल बनाए गया है तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टाट करते हैं कल्यानी आई टी आई मोड दुरगा फूजा पंडाल दोस्तों अगर आप इस वर कोलकाता में मलेसिया का पंडाल का नाम आता है बांस के स्ट्रक्चर से बनाया गया यह पंडाल देखने में काफी भव्य लग रहा है यह पंडाल के चारों तरफ एलेडी लाइट्स लगाया गया है दोस्तों यह पंडाल देखने में बहुती खुबसूरत लग रहा है दोस्तों इस पंडाल के हो जाएंगे पिछले वर्स पीस्तरी भूमी स्पोर्टिंग क्लब के द्वारा कुछ इसी तरह के बुर्जु खलिफा नामक पंडाल बनाये गया था जिसे देखने के लिए देशी नहीं बलकि विदेश से भी लोग आये थे इस बार भी कल्यानी दुर्गा पुज़ पंडाल में लाखो लोग आ रहे है दोस्तो इस बार पंडाल के बाहर बांस से बेरिगेटिंग लगाए गया है आप बेरिगेटिंग के मदद से इस पंडाल में परवेश कर सकते हैं दोस्तो पंडाल के बाहर इस पर पानी का फुहारा लगाये गया है जिसे आप देखकर मंत्र मुग्द हो जाएंगे दोस्तो पंडाल के अंदर सीसा से इस बार कलाकारी किया गया है पंडाल के अंदर सीसा के माध्यम से पंडाल के अंदर सजाये गया है सीसे की सजावट को देखकर आप मंत्र मुख्द हो जाएंगे तो दोस्तु अगर आप इस पर दुरगापुजा में घुमने आए हैं तो कल्णानी ITI मोड दुरगापुजा पंडाल में जरूर आएं और हाँ दूस्तू अगर आप ऐसे ही दुर्गा पूजा पंडाल का वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दे जैमाता दी